हेलो फ्रेंड्स, आप सबका स्वागत है मेरे चैनल reet designs में। तो आज हम बनाएंगे ब्यूटीफुल बेल स्लीव डिज़ाइन, जिसे हम Dori Loops के साथ रेडी करेंगे। तो चलिए हम शुरू करते हैं। तो ये जो बेल स्लीव मैं आपको बताने जा रही हूँ, बेल स्लीव का डिज़ाइन ये थोड़ा अलग है। तो चलिए पहले हम इसकी कटिंग कर लेते हैं बेल स्लीव की। इसकी कटिंग भी थोड़े अलग तरीके से होगी। सबसे पहले क्या करेंगे, हम ऊपर से आर्म होल के लिए मार्क कर लेंगे। तो ऐसे ऊपर से तीन इंच पे मैं मार्क कर रही हूँ। इसको हम सीधा सीधा मार्क कर लेंगे और उसके बाद हमें स्लीव की लेंथ लेनी है, जितनी भी आपको रखनी है। मुझे 18 इंचेस रखनी है, तो मैं यहाँ पे 18 इंचेस पे मार्क कर दूंगी। अब हमें एक्स्ट्रा मार्जिन भी लेना होता है फोल्डिंग के लिए, तो वो मैं यहाँ पे डेढ़ इंच का ले रही हूँ। तो इसको भी थोड़ा सीधा सीधा ऐसे मार्क कर लेते हैं। तो अब आप जितनी भी मोरी इसकी रखना चाहते हैं उसके अकॉर्डिंग अपने अकॉर्डिंग रख सकते हैं, कपड़े के अकॉर्डिंग। मैं यहाँ पे नौ इंच रख रही हूँ, ये देखिए। तो आपको तो पता ही है, कपड़ा हमने स्लीव के लिए डबल फोल्ड करके रखा होता है, तो ये मेरा डबल फोल्ड किया हुआ कपड़ा है। तो ऐसे मैंने इसको नौ इंच मार्क कर लिया है। अब हम ऊपर से आर्म होल मार्क कर लेते हैं। तो आर्म होल जो है वो मेरे पास है साढ़े सात इंच, इस तरीके से। तो अब ऊपर से गोलाई दे देते हैं हम ऐसे। तो ये गोलाई आ गई यहाँ पे। अब हमारे पास मोरी इतनी है, तो इसको ऐसे मार्क कर देंगे हम। और ये देखिए, ये नीचे से थोड़ी डायगोनल में भी है, आप देख सकते हैं। इस तरीके से मैंने इसको मार्क किया है। अगर आपके पास फैब्रिक ज्यादा चौड़ा है तो आप इसकी मोरी बढ़ा भी सकते हो, अपने अकॉर्डिंग कम भी कर सकते हो। तो मैंने यहाँ पे नौ इंच पे रखी है। अब हम ऊपर से एक्स्ट्रा मार्जिन भी ले लेते हैं। ये देखिए, ये मेरे पास एक्स्ट्रा मार्जिन भी आ गया है। अब हम इसको कट कर देते हैं अपनी मार्किंग के साथ साथ। इसको नीचे से कोई गोलाई नहीं देनी, बिल्कुल सीधी सीधी मार्क करनी है, थोड़ी चौड़ी। तो फ्रेंड्स, ये स्लीव्स का बिल्कुल नया डिजाइन है और समर कुर्ती पे बहुत ही ट्रेंडी है आजकल। तो जैसे मैंने आपको बताया कि हमें इसको Dori Loops के साथ रेडी करना है, तो चलिए इस पे लूप स्टिच कर लेते हैं हम।
तो ये देखिए फ्रेंड्स, मैंने डोरी को पहले से ही बना लिया है। इसकी वीडियो मैंने पहले डाली हुई है, उसका लिंक मैं आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में शेयर कर देती हूँ, या ऊपर आई बटन प्रेस करके भी आप इसकी वीडियो देख सकते हैं ये कैसे बनती है। तो हमने इस डोरी के ढाई ढाई इंच के इक्वल पीसेस कट कर लेने हैं इस तरीके से। तो हमने ऐसे सारे पीसेस कट कर लिए हैं। अब हमने इसको स्लीव पे स्टिच करना है, वो भी गुम तरीके से। तो हम पहले स्लीव को खोल लेते हैं और ये जो हमारे पास एक्स्ट्रा मार्जिन है ना इसका, इसको हमने सीधी साइड पे भी मार्क कर लेना है। जैसे हमने इसकी बैक साइड पे मार्क किया है सीधा सीधा, वैसे ही हम सीधी साइड पे भी कर लेंगे चौक से, क्योंकि इधर वाली साइड में ही रख के हमें लूप्स को स्टिच करना है इसी वाली मार्किंग के ऊपर।
तो ऐसे हमने एक्स्ट्रा मार्जिन को मार्क कर लिया है। अब हमने इसी मार्किंग के ऊपर रख के अपने लूप्स को स्टिच करना है इस तरीके से। तो ऐसे हमने लूप्स को रखना है और थोड़ा खोल के ही रखेंगे। और लूप्स को हमने ऐसे ऊपर वाली साइड की तरफ रखना है और ऐसे लूप बनाते हुए आप इसको रफ स्टिच से भी स्टिच कर सकते हो एक बार ऐसे। और बिल्कुल साथ साथ हम लूप लगाएंगे, कोई भी गैप नहीं लेंगे हम इनमें। इस तरीके से आप साथ में लगाते जाएं। तो बिल्कुल ऐसे ही हमें अपने सारे लूप्स को स्लीव की मोरी के ऊपर ऐसे रखते हुए स्टिच कर लेना है। तो ये देखिए फ्रेंड्स, मैंने सारी लूपियों को स्टिच कर लिया है। अब हमने क्या करना है, इसका ये जो एक्स्ट्रा मार्जिन है इसको हम ऐसे डबल फोल्ड करेंगे और यहाँ पे किनारे की सिलाई लगा देंगे। तो यहाँ पे आप एक बात ध्यान में रखें, जिस सिलाई से हमने लूप्स को स्टिच किया है उस सिलाई को आप दबाते हुए ये वाली सिलाई लगाएं। ये देखिए इस तरीके से आपने भी लगानी है। तो ये देखिए फ्रेंड्स, हमारी ये वाली सिलाई लग चुकी है। तो अब हम क्या करेंगे, इसको ऐसे अंदर की तरफ फोल्ड करते हुए लूपियों को ऐसे नीचे की तरफ कर देंगे और इसको ऐसे फोल्ड करते हुए हमने एक सिलाई और लगानी है यहाँ पे, लेकिन वो सिलाई हम उल्टी साइड से चलाएंगे। ऐसे इसको घुमा ले और यहाँ से आप किनारे की सिलाई लगाते हुए इसको सिलाई स्टिच कर दें। तो अब ये देखिए यहाँ पे किनारे की सिलाई भी लग चुकी है और पीछे से कितनी अच्छी फिनिशिंग आई है आप देख सकते हैं, और आगे से भी कितना ब्यूटीफुल ये डिज़ाइन हमारा स्लीव का रेडी हुआ है। तो अब हम इसको फिटिंग की सिलाई लगा लेते हैं। सिलाई लगाने से पहले हम इसका कोना ये जो है इसको ऐसे फोल्ड करके यहाँ पे सिलाई लगाएंगे। इस सिलाई से क्या होगा, ये बाहर की तरफ कोना दिखाई नहीं देगा और फिनिशिंग अच्छी आएगी। तो फिटिंग की सिलाई लगने के बाद हमारी ये स्लीव रेडी हो गई है। अभी मैं आपको इसको पहन के भी दिखाती हूँ। तो ये देखिए पहनने के बाद कितनी अच्छी लुक देती है ये प्रिंटेड कुर्ती को भी। तो आप भी अपनी समर की कुर्ती पे ये वाला डिज़ाइन ज़रूर ट्राई करें, बिल्कुल लेटेस्ट है और बहुत ही ब्यूटीफुल भी लगता है ये बना हुआ। तो अगर आपको मेरा ये डिज़ाइन और वीडियो अच्छी लगी हो तो इसको लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। तो चलिए नेक्स्ट किसी और वीडियो नए डिज़ाइन के साथ मिलते हैं। Till then bye bye.